Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Oswaal NCERT workbook class 3 Hindi का chapter1 kakku. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास ओसवाल का ncert workbook नहीं है तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप खरीद सकते हैं। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक के द्वारा खरीदते हैं या ओसवाल के ऑफिशियल वेबसाइट से खरीदते हैं तो आपको मिलता है एक्स्ट्रा डिस्काउंट, तो आप खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। chapter1 है kakku. तो देखिए इसमें बहुत अच्छे से समझाया हुआ है कि आपको चैप्टर में क्या पढ़ाया गया है, ठीक है। पाठ के विषय में, यहाँ पे आपको पाठ के विषय में बताया गया है कि kakku का व्यवहार अपने नाम के मायने जैसा अच्छा नहीं है, ठीक है। kakku का व्यवहार अपने नाम के मायने जैसा अच्छा नहीं है, इसलिए सब उसे उल्टे सीधे नामों से बुलाकर चिढ़ाते हैं, लेकिन kakku नहीं कहते, ठीक है। अब यहाँ पे है कठिन शब्द अर्थ, ठीक है। अब देखिए भड़कना, भड़कना का क्या होता है अर्थ? बात बात पर गुस्सा करना। मिश्री यानी कि मीठी, झगड़ालू झगड़ा करने वाला, दिन भर यानी कि पूरा दिन, टोली, टोली यानी कि समूह, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे अभ्यास कार्य 1, ठीक है। अब यहाँ पे पहला आपका अभ्यास कार्य है, तो इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है कि नाम ही नाम, तुम अपना नाम लिखो और बताओ कि तुम्हारे नाम का क्या मतलब है। अब यहाँ पे देखिए हर किसी का अपना अपना नाम होता है, अपने तरीके से हर किसी का नाम होता है और उसका कुछ ना कुछ मतलब, कुछ ना कुछ अर्थ होता है। तो वो आपके अपने नाम के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है, अपना नाम लिखना है। तो मेरा नाम आदित्य है, मेरे नाम का मतलब है सूर्य, ठीक है। आपका क्या नाम है आप लिखेंगे और उसका मतलब लिखेंगे। तुम्हारे कितने नाम, तो बहुत सारे नाम होते हैं, ठीक है। तो आप बहुत सारे जैसे चिढ़ाने वाले नाम, प्यार वाले नाम, दोस्तों का दिया हुआ नाम, ठीक है। तो तुम्हें लोग और किन किन नामों से बुलाते हैं? तो मुझे लोग बहुत सारे नामों से बुलाते हैं, जैसे कि छोटू, सोनू, तोंदू, लंबू, बहुत सारे नामों से। अब यहाँ पे है प्यार वाला नाम, तो प्यार वाला नाम से कौन-कौन से नाम से जैसे बुलाते हैं? प्यार वाला क्या नाम होना चाहिए? अद्दू। किसी का अगर नाम अदिति है तो उसे हम लोग प्यार से अद्दू बुलाएँगे, छोटू बुलाएँगे, ठीक है। छोटू भी नाम होता है, प्यार वाले नाम से बुलाते हैं, ठीक है। उसके बाद चिढ़ाने वाला नाम, चिढ़ाने वाला नाम तो लंबू, अगर कोई बहुत लंबा है तो उसे चिढ़ाते हुए कहते हैं कि लंबू। अगर किसी का पेट निकला हुआ है तो उसे बोलते हैं तोंदू। अब दोस्तों का दिया हुआ नाम तो क्या होगा? अक्कू, सोनू जैसे दोस्त लोग बुलाते हैं, ठीक है, शॉर्ट में। तो इस तरह से आप इसे लिखेंगे। इसके बाद है सोचो और लिखो कि किसी किसी को नीचे दिए गए नामों से क्यों बुलाया जाता होगा, ठीक है।
अब देखिए गप्पू, गप्पू किसी को बोलते हैं, वो बहुत गप्पू है, तो गप्पू उसे क्यों कहते हैं? तो वो इधर उधर की बातें करने वाला, जो इधर उधर की बातें करता है उसे कहते हैं गप्पू। अब भोली, जो सीधी सादी हो, यानी कि बहुत ही सीधी सादी है, ठीक है, उसे कहते हैं भोली। छुटकी, जिसका कद छोटा हो, यानी कि बहुत ही छोटे कद वाला नाटा, ठीक है। गोलू, जिसका चेहरा गोल मटोल हो, उसे कहते हैं गोलू। अब बताओ तुम्हारा कौन सा दोस्त, कौन सी सहेली भक्कू है? तो भक्कू कौन है? सुमित और मोनू, जो भी आपके दोस्त या सहेली है उसका नाम लिखेंगे। झक्कू है तो विनीत और कांता। गप्पू है माला और रानी। अब कविता का समय। कक्कू वह जो सदा हंसाए, रोना उसे जरा ना भाए, चिड़िया के संग गाना गाए, संग मोर के नाचे, इसीलिए तो कभी-कभी हम कहते उसको कक्कू। ठीक है, कक्कू कैसा है? कक्कू कोयल जैसा क्यों नहीं है? लिखो। तो क्यों नहीं है वो कोयल जैसा? तो कक्कू दिन भर रोता है, उसकी आवाज़ भी मीठी नहीं है, उसे गाना बिल्कुल नहीं आता, इसलिए वह कोयल जैसा नहीं है। ठीक है, उसके बाद है आपका अभ्यास कार्य दो, नामों की रेल। ठीक है, पांच पांच बच्चों की टोली बना लो। अब अपनी अपनी टोलियों के बच्चों के नाम रेल के डिब्बों में लिखो। ठीक है, तो पाँच पाँच का टोली बनाना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे रेल दिया हुआ है ना, अब इसमें देखिए जैसे कि राजू है, राजू, नीतू, मोनू, अमित, गौरव। ठीक है, अब इस तरह से है ना आपको यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर राजू लिखा हुआ है, यहाँ पर नीतू, ठीक है, इस तरह से नीतू, यहाँ पर है मोनू, उसके बाद है अमित, ठीक है, उसके बाद है यहाँ पे गौरव। तो इस तरीके से लिखा हुआ है ये सारा। उसके बाद है यहाँ पे वर्णमाला, याद है ना, जो वर्णमाला होता है वो आपको याद है। चलो अब इन नामों को वर्णमाला के हिसाब से क्रम में लगाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो भी नाम है इसे अब आपको वर्णमाला के हिसाब से लगाना है, यानी कि पहले कौन सा वर्ण आता है। ठीक है, तो देखिए पहले हम अमित लिखेंगे, उसके बाद गौरव, उसके बाद नीतू, फिर मोनू, फिर राजू। ठीक है, चिढ़ाना, क्या तुम्हें भी कोई चिढ़ाता है?
तब तुम्हें कैसा लगता है, कक्षा में चर्चा करो। ठीक है, तो देखिए कोई भी किसी किसी को अगर कोई चिढ़ाता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से लिखेंगे, अगर आपको कोई चिढ़ाता है तो कैसा लगता है। तो मुझे मेरे मित्र चिढ़ाते हैं या मेरे दोस्त चिढ़ाते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है, उन पर गुस्सा आता है। ठीक है, आपको कैसा लगता है तो आप अपने हिसाब से लिखेंगे। ठीक है, इसीलिए कभी किसी को चिढ़ाना नहीं चाहिए। ठीक है, आप अच्छे से दोस्त बन के रहना चाहिए। अगर आप एक क्लास में पढ़ रहे हैं तो अच्छे से दोस्ती करके रखना चाहिए, एक दूसरे का सहायता करना चाहिए। ठीक है, तो आपका ये चैप्टर, आपका workbook कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और एक बार मैं आपको फिर से बताना चाहती हूँ, अगर आपके पास ओसवाल का NCERT workbook नहीं है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप खरीद सकते हैं वहाँ जाके मेरे दिए हुए लिंक के द्वारा। ठीक है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.